हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है alok bajpai और आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number one study channel wifi study पर। और आप लोग जुड़े हुए हैं अपने प्यारे चैनल wifistudy 2.0 पर आप सभी लोग जुड़े हुए हैं। तो एक बार जल्दी से wifistudy 2.0 official YouTube channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, सेशन को सारे विद्यार्थी शेयर कर दीजिए और सेशन को लाइक कर दीजिए। हम लोग बेहतरीन तरीके से 11 बजे नियमित तरीके से यहाँ पर कुछ ऐसे क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं, उनके बारे में बहुत ज़बरदस्त व्याख्या पढ़ते हैं जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड रहती है और बहुत सारे प्रश्न एक प्रश्न से हम लोग सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले सभी विद्यार्थी लोग एक बार शेयर जरूर करेंगे और मुझे अनअकैडमी लर्नर ऐप पर सभी लोग फॉलो कर लेंगे। जब आप फॉलो करेंगे तो मेरी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आप लोगों को प्यारे विद्यार्थियों जरूर मिलेगा, हर एक विद्यार्थी फॉलो कर लेगा। किसी भी कोर्स का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं अनअकैडमी पर, प्लस कोर्स लेना है तब भी आप लोग A B sir ten code लगाइए, डिस्काउंट मिलेगा निश्चित रूप से। आइकॉनिक लेना चाहते हैं तो आइकॉनिक के लिए भी आप लोग A B sir ten code का प्रयोग जरूर कीजिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जिससे आप सभी को डिस्काउंट जरूर मिलने वाला है। और आज का डाउट बाय अनअकैडमी पर कोई भी प्रश्न आप लोग सीधे यहाँ पर स्टेप पर इमेज फॉर्म में सेंड कर सकते हैं, जिससे इंस्टेंट तरीके से आप लोगों को आंसर जरूर मिलने वाला है। यहाँ पर कोई भी टेस्ट सीरीज आप लोग यहाँ पर एकदम फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। रेज हैंड का प्रयोग जरूर कीजिए जब भी आप अनअकैडमी लर्नर ऐप पर क्लास करते हैं, सीधे एजुकेटर से बातचीत करके बहुत सारे प्रश्नों का समाधान आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं प्यारे विद्यार्थियों कि सब्सक्रिप्शन लेने का सही तरीका क्या है। अपना मनचाहा ड्यूरेशन विद्यार्थी सेलेक्ट करेगा और नीचे रेफरल कोड बॉक्स में A B sir ten code लगाएगा, यहाँ पर अप्लाई लिखा रहेगा, उस पर क्लिक करेगा। जैसे क्लिक करेगा वैसे डिस्काउंट हो जाएगा जो भी उसने सेलेक्ट किया है ड्यूरेशन। प्रोसीड टू पे कर दीजिए तो हो गया भैया आपका सब्सक्रिप्शन। प्लस क्लासेस सारे एजुकेटर से आप लोग कर सकते हैं। मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर जरूर जुड़िए, G S oblique G G S oblique G K by Alok sir. तो यहाँ पर आप लोगों को नियमित तरीके से बहुत शानदार जानदार इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी। राम राम भैया, एक बार शेयर करेंगे सारे लोग। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला सवाल है, जनार्दन भानु ये किस पेशवा का नाम था? नाना फडणवीस, बालाजी विश्वनाथ, महादजी सिंधिया या संभाजी? ये भाई जनार्दन भानु पूछा गया है, ये किस पेशवा का नाम था? देखो, मराठा साम्राज्य की, मराठा राज्य की बात करेंगे वो शिवाजी ने स्थापित किया था। मराठा संघ किसके द्वारा संचालित किया जाता था? ये पेशवाओं के द्वारा मराठा संघ संचालित किया जाता था। जनार्दन भानु ये नाम था प्यारे विद्यार्थियों किसका? ये नाम था नाना फडणवीस का। नाना फडणवीस एक बड़े बुद्धिमान व्यक्ति माने जाते थे। बालाजी जनार्दन भानु के रूप में पैदा हुए थे। नाना फडणवीस पेशवा प्रशासन के दौरान एक प्रभावशाली मंत्री और मराठा साम्राज्य के राजनेता भी रहते हैं।
जेम्स ग्रांट डफ जिन्होंने मराठों का इतिहास लिखा है, वो कहते हैं कि यूरोपीय लोग इनको मराठों का मैकियावेली के नाम से जानते हैं। अगला सवाल है, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, डेज दिए गए हैं, नीचे जंबल्ड ऑप्शंस हैं, कौन सा सही है इनमें से? Only one, only two, both या नाइदर वन नॉर टू, ना ही एक ना ही दो, क्या सही उत्तर होगा भाई? बेहतरीन सवाल है। देखिए पेंगुइन अवेयरनेस डे दिया हुआ है ट्वेंटी जनवरी, इंटरनेशनल जेब्रा डे दिया हुआ है थर्टी फर्स्ट जनवरी, इनमें से कौन सा सही है भाई? क्या होगा इनमें से? ऑप्शंस कौन सा करेक्ट होगा according to question? According to question अगर देखा जाए तो आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, दोनों के दोनों सही हैं भाई। पेंगुइन दिवस 20 जनवरी और अंतरराष्ट्रीय जेब्रा दिवस 31 जनवरी। भवई नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है? भवई, फटाफट आंसर करोगे भैया। भवई नृत्य जो है ये किस राज्य का लोक नृत्य है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, उड़ीसा या झारखंड? भवई लोक नृत्य किस राज्य का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है? सही उत्तर क्या होगा? देखो भाई बहुत बढ़िया सवाल है। उत्तर प्रदेश का तो है नहीं, नौटंकी है उत्तर प्रदेश का बड़ा प्रसिद्ध। भवई पूछा जाए, कभी भी तेरा ताली पूछा जाए, कालबेलिया पूछा जाए, सब आपको क्या लगाना है? राजस्थान। ठीक है भाई। घुमुरा अगर पूछा जाएगा, घुमुरा, तो ये आपका उड़ीसा का हो जाता है, बड़ा प्रसिद्ध है। अगला सवाल है भाई, नादिर शाह ने जब भारत पर आक्रमण किया उस समय कौन मुगल सम्राट था? किस मुगल सम्राट के समय में नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया? एक बार आंसर कीजिए भैया, शेयर करो सेशन को, विद्यार्थी बहुत कम है आज। कहाँ है सारे विद्यार्थी? सारे के सारे विद्यार्थी कहाँ है भैया? एक बार शेयर कर देंगे सभी लोग। महाकाल कलाडिया। देखो भैया, नादिर शाह ने सत्रह सौ उनतालीस में भारत पर आक्रमण किया और यह समय है रंगीला का। यह समय है भैया रंगीला का। रंगीला मतलब मोहम्मद शाह रंगीला का समय है। ठीक है भाई, याद रहेगा, रंगीला का समय हो गया। अगर कभी आपसे पूछा जाएगा राजा राममोहन राय को राजा का जो टाइटल देते हैं वो ये अकबर द्वितीय वाले अकबर देते हैं राजा का टाइटल राजा राममोहन राय को। जहांदार शाह ये एक ऐसा राजा है जिसने जयसिंह को मिर्जा की उपाधि दी थी। जयसिंह को मिर्जा राजा बोलते हैं ना, तो मिर्जा की उपाधि दी और इनको लंपद मूर्ख भी कहते हैं। जहांदार शाह को लंपद मूर्ख भी कहा गया है, याद रखना है। ठीक है भाई। अगला सवाल है, वाकी टाकी ये किसके द्वारा आविष्कृत किया गया भाई? वाकी टाकी का आविष्कार किसने किया?
फटाफट आंसर करोगे बच्चे, वॉकी टॉकी का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? John J Loud, Waterman, Martin Cooper, Algras. देखो बहुत बेहतरीन सवाल है, ये बॉल पॉइंट पेन से रिलेटेड है, उसका आविष्कार किया था इन्होंने। फाउंटेन पेन का आविष्कार किया इन्होंने, मोबाइल फोन का आविष्कार किया मार्टिन कूपर ने। अलग्रास ने वॉकी टॉकी का आविष्कार अलग्रास के द्वारा किया गया। ऐसे याद रखोगे, email Ray Tomlinson, voice mail B Paulson, mobile phone हमने बता ही दिया रे, और कौन है? मार्टिन कूपर। ठीक है भाई, W W W Tim Berners Lee, internet कभी कभी पूछा जाएगा विंट सर्फ। ये सब याद कर डालो भैया, एग्जाम में पूछा जाता। कोंकणी कहाँ की राजभाषा है? हिमाचल, गोवा, जम्मू कश्मीर या अरुणाचल प्रदेश? कोंकणी ये कहाँ की भैया राजभाषा है? एक बार तेजी से आंसर करोगे, कोंकणी बच्चे कहाँ की भाषा है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? देखो यार मस्त सवाल है। हम लोग कहते हैं ना कि कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली ये भाषाएं इकहत्तरवें संविधान संशोधन से आठवीं अनुसूची में जोड़ी गई। अब कोंकणी जो है ये गोवा की भाषा है। कहाँ की भाषा है? गोवा की भाषा है। हिमाचल प्रदेश कोविड नाइनटीन हंड्रेड परसेंट टीकाकरण हो चुका, उसने भैया डिक्लेरेशन कर दिया। उसने कह दिया हमारे यहाँ हंड्रेड परसेंट एलपीजी कनेक्शन भी हो गए। ये सब हिमाचल प्रदेश घोषणा कर चुका है। ठीक है, जम्मू कश्मीर यूटी बन गया इकतीस अक्टूबर 2019 को। अरुणाचल प्रदेश का पुराना नाम सारे लोग जानते हैं, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी, और आठ नॉर्थ ईस्ट में आठ राज्य हैं, उनमें सबसे बड़ा क्षेत्रफल के हिसाब से अरुणाचल प्रदेश ही है। डफला पहाड़ी यहां पर स्थित है। ठीक है भाई, ये देख लोगे भैया, जो भाषाओं की बात मैं कर रहा हूं, जो महत्वपूर्ण है उनको जरूर आप लोग नोट कर लोगे, कौन सी भाषा कहां पर है। जो देखो, एक तो ये कोंकणी भैया देख लेना गोवा में है। ठीक है, ठीक है, ये याद रखिएगा। जो कुछ महत्वपूर्ण है वो मैं यहां पर आप लोगों को बता दूं। निसी, ये भाषा अरुणाचल प्रदेश में बोली जाती है, सवाल बन चुका है निसी अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, ये दो महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं और महत्वपूर्ण देख लेते हैं। अगर कभी आपसे पूछा जाएगा, एक और भाषा है जो मैंने एग्जाम में कई बार पूछी गई है, वो आपकी पूछी जाती है मिजो, ये मिजोरम में है, खासी मेघालय में चलती है। ठीक है भाई, जिंक का मुख्य अयस्क कौन सा है? गिप्साइट, हेमेटाइट, कैमालिन या क्रायोलाइट? जिंक का मुख्य अयस्क कौन सा है? फटाफट आंसर करेंगे प्यारे विद्यार्थियों, जिंक का मुख्य अयस्क कौन सा है?
देखो भाई बड़ा बढ़िया सवाल है, इनमें से इसको उड़ा दो, इसको उड़ा दो, इसको उड़ा दो, बचा क्या? कैलामिन। जिंक का ऐसा क्या हो गया? कैलामिन हो गया भाई। जस्ता या जिंक एक ही बात है। अब कौन कौन से महत्वपूर्ण अयस्क आपके परीक्षा में पूछे जा सकते हैं? एल्युमिनियम वाले, बॉक्साइट, क्रायोलाइट, कोरंडम, डायस्पार। डायस्पार याद रखिएगा, थोड़ा सा डिफरेंट है, लोग याद नहीं कर पाते इसलिए याद रखना। चांदी का बहुत आराम से याद हो जाएंगे, जिसमें एजुराइट सबसे इंपॉर्टेंट है, चांदी का बहुत बार पूछा गया है। जस्ता का याद रखना है भाई, जिंक ब्लेड, जिंकाइट और कैलामिन, ठीक है। लोहा के टाइट वाले देख लोगे भाई, टाइट, आयरन पायराइट, ये भी सब। सीसा का गैलेना बहुत पूछा जाता है, याद रखना है। मैग्नीज का मैग्नाइट याद ही रहेगा, लेकिन पायरालुसाइट याद रखना है। तांबा का याद रखना है, बोरनाइट एक तांबा का है, दूसरा क्यूप्राइट भी है, एजुराइट, ये दोनों याद रखना है। टिन का कैसिराइट, ठीक है। पारा का बहुत महत्वपूर्ण है कौन सा? सिनेबार, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है भैया। तो ये कुछ महत्वपूर्ण हमने दिए हैं, बहुत सारे दे दिए हैं, आप लोग इनको पढ़ लीजिएगा। समानता एक्सप्रेस किससे जुड़े विभिन्न स्थलों को कवर करती है या कवर करेगी? आंसर कीजिएगा। समानता स्थल, समानता एक्सप्रेस, आंसर करोगे भाई, बोलिए भाई। देखो भैया, समानता एक्सप्रेस जो है ये आपकी अंबेडकर गौतम बुद्ध से जुड़े स्थलों को कवर करेगी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और गौतम बुद्ध से जुड़े स्थलों को कवर करेगी समानता एक्सप्रेस। भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के चेयरमैन रहे हैं। इन्होंने आर्टिकल 32 को संविधान की आत्मा कहा। इन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। इन्होंने बुद्ध धर्म को अपनाया था, याद रखना है, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो ट्रेन है ये नई दिल्ली में विशाखापत्तनम और हजरत निजामुद्दीन के बीच में एक सुपरफास्ट ट्रेन है। फोन पे प्राइवेट लिमिटेड का मुख्यालय कहां पर स्थित है? आजकल भाई देखो डिजिटल पेमेंट हम सभी लोग करते हैं, चाहे पेटीएम करें, चाहे फोन पे करें, चाहे मोबीक्विक करें, चाहे गूगल पे करें, सब करते हैं। कहीं पर जाओ बार कोड लगा हुआ है, उसमें सारे बार कोड हैं, सब किसी से करो, बस जो दुकानदार है, जो भी शॉपकीपर है या जिसको पेमेंट करना है उसके अकाउंट में पैसा पहुंच जाएगा। और ये फोन पे जो है ये भैया आपका बेंगलुरु में स्थित हो जाता है, ठीक है। अब बाकी कुछ महत्वपूर्ण जो गेटवे हैं पेमेंट के उनको हम लोग समझ लेते हैं। मोबीक्विक गुरुग्राम में है, पेटीएम नोएडा में है, फोन पे बेंगलुरु हो जाता है, ठीक है भाई, याद रहेगा। अगला सवाल है, भारतीय राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय, इसका निर्माण किस स्थान पर किया गया है? आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा या केरल? भारतीय राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय का जो निर्माण है वो बच्चे किस स्थान पर किया गया है? क्या आंसर होगा?
भारतीय राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय, तो आंसर हो जाएगा भैया ये हरियाणा में। ठीक है, हरियाणा में कहां पर याद रखना है, गुरुग्राम के बिनौला गांव में। ठीक है, गुरुग्राम मतलब गुड़गांव, जिसका नाम अब गुरुग्राम है। परमवीर चक्र की स्थापना कब की गई? सेना में सर्वोच्च पुरस्कार परमवीर चक्र है जो वीरता के लिए दिया जाता है। ठीक है, और इसकी स्थापना प्यारे विद्यार्थियों की गई थी 1950 में, इसकी स्थापना की गई थी। 1951 में फाइव ईयर प्लान शुरू हुए। 1950 15 मार्च को प्लानिंग कमीशन भी बना। 1954 में भारत रत्न दिए जाने स्टार्ट किए गए थे। Now move to next question. किस देश ने अधिकतम बार इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के द्वारा आयोजित जो वर्ल्ड कप है क्रिकेट का वो जीता है सबसे अधिक बार? कौन सा ऐसा देश है? बोलोगे भैया विकास बाबू कैसे हो, बिट्टू कुमार, सारे लोग एक बार शेयर जरूर किया करो सेशन को प्यारे विद्यार्थियों। देखो यार बेहतरीन सवाल है, सबसे अधिक बार जीता है भैया ऑस्ट्रेलिया ने, कैसे समझ लोगे, ये देख सकते हो। 75 में पहला हुआ वेस्ट इंडीज ने जीता, दूसरा वेस्ट इंडीज ने जीता, फिर वेस्ट इंडीज का नंबर नहीं आया। आपने देखा पहले वेस्ट इंडीज बड़ी तगड़ी टीम मानी जाती थी और पहले वनडे होते थे तो 125 बनाते थी कोई और टीम और वेस्ट इंडीज 126 बना करके जीत लेता था। और कभी कभार ऐसा होता था 126 वेस्ट इंडीज बनाए और 125 पे ऑल आउट कर दिया। पहले बड़ा अद्भुत सा खेल होता था, 50 ओवर का हम लोग कहते थे, अक्सर खेल होता ही था वनडे, और वनडे की जगह टेस्ट बहुत होते थे, लेकिन ये आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया देख लोगे सत्तासी में जीता, ऑस्ट्रेलिया निन्यानवे में जीता, 2003 में जीता, 2007 में जीता, 2015 में, 1 2 3 4 5। भारत देखोगे 2011 में जीता है भारत, उन्नीस सौ तिरासी में जीता है भारत। ठीक है, दो बार अपना इंडिया हो गया। इंग्लैंड 2019 में केवल एक बार इंग्लैंड भी जीता है। ठीक है, अब देखो रनर अप देखो भाई, रनर अप का बड़ा ताज्जुब की बात है। यहां पर आप देखोगे न्यूजीलैंड दो बार पहुंचा है और लगातार पहुंचा है, नहीं बेचारा जीत पाया। ठीक है, याद रहेगा। इंग्लैंड देखो कितने बार पहुंचा है, ये दो बार पहुंचा था, लेकिन ये जबरदस्ती का यहां पर जीता गया है, एक तरीके से कह सकते हैं 2019 में इंग्लैंड को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एरिना खेल का मैदान किस खेल से संबंधित है? एरिना, आज अंडर 19 का फाइनल है, चलिए बहुत बढ़िया भाई।
एरिना बताओगे भैया किसका मैदान होता है? बेसबॉल का, आइस हॉकी का, हॉर्स राइडिंग का होता है। ठीक है, आइस हॉकी में छह प्लेयर होते हैं, कनाडा का गेम है। बेसबॉल में नौ खिलाड़ी होते हैं, अमेरिका का खेल है। वाटर पोलो में सात खिलाड़ी होते हैं। ठीक है, अगला सवाल है, हरी मिर्च का सबसे अधिक उत्पादन किस भारतीय राज्य में होता है? हरी मिर्च का फटाफट आंसर करोगे सारे लोग, क्या सही उत्तर होगा भाई? हरी मिर्च का सबसे अधिक उत्पादन जो है वो किस भारतीय राज्य में होता है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? आंध्र प्रदेश, गुजरात, केरला या असम? हरी मिर्च का सबसे अधिक उत्पादन जो होता है प्यारे विद्यार्थियों वो आंध्र प्रदेश का। कहां पर होता है भैया? आंध्र प्रदेश में। ठीक है भैया, याद रहेगा सारे लोगों को, हाँ या ना? क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। सप्तभंगी ने किस धर्म से रिलेटेड है? सप्तभंगी ने किस धर्म से रिलेटेड है? एक बार तेजी से आंसर करोगे सारे के सारे विद्यार्थी। बोलोगे भाई विकास बाबू? देखो भाई, सप्तभंगी ने कभी भी पूछा जाए आप इजली बता सकते हो, ये जैन धर्म से रिलेटेड है। ठीक है, स्यादवाद भी भैया हम लोग कहते हैं ना, स्यादवाद, ये भी आपका जैन धर्म से रिलेटेड है। ठीक है, याद रहेगा। बुद्ध धर्म भी नास्तिक दर्शन कहलाता है और जैन धर्म भी नास्तिक दर्शन कहलाता है, नास्तिक धर्म कहलाते हैं। ये बात जरूर याद रहे, जब फिलोसफी में पढ़ते हो तो ये नास्तिक दर्शनों की श्रेणी में आते हैं। स्यादवाद महावीर स्वामी के द्वारा प्रस्तुत किया गया, इसका अनेकांतवाद सप्तभंगी ने के रूप में भी जानते हैं। भारत की सबसे लंबी रूट की ट्रेन किस राज्य से शुरू होती है? जम्मू कश्मीर, असम, दिल्ली या तमिलनाडु? देखो सबसे लंबी रूट की जो ट्रेन है वो डिब्रूगढ़ से शुरू होती है और कहां तक चलती है? कन्याकुमारी तक। ठीक है भाई, याद रहेगा। इसका नाम है विवेक एक्सप्रेस। और जब मैंने डिब्रूगढ़ नाम ले लिया असम, ठीक है भैया। अगला सवाल है, भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को संविधान में कब शामिल किया गया?
मौलिक कर्तव्य यूएसएसआर से लिए गए, 1976 में शामिल किए गए, बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ। इस बयालीसवें से समाजवादी, पंथ निरपेक्षता और अखंडता शब्द भी प्रियम्बल में जोड़े गए। बयालीसवें को मिनी संविधान कहते हैं। इस बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी संविधान भी कहा गया है, याद रखना। अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं भाई हम लोग। राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित संदेह और विवाद का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट से संबंधित कोई भी संदेह विवाद होगा इलेक्शन में तो सुप्रीम कोर्ट, बाकी सब भैया high court. Election commission article number 324 में। नरेंद्र मोदी गुजरात के पहली बार मुख्यमंत्री कब बने? मोदी जी 2001 से लेकर के 2014 तक लगातार सीएम रहते हैं केशुभाई पटेल के बाद। 14 में बन गए पीएम, उसके बाद फिर 19 में बन गए पीएम। जब यहां 14 बनते हैं तो आनंदीबेन पटेल को मुख्यमंत्री बनाते हैं वहां। ठीक है भाई, नरेंद्र दामोदर दास मोदी पूरा नाम है। उपराष्ट्रपति का पद किस देश के संविधान से लिया गया है? वाइस प्रेसिडेंट का पद, वाइस प्रेसिडेंट का पद लिया गया है भैया आप लोगों का अमेरिका के संविधान से। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मूल अधिकार सब अमेरिका के संविधान से। नीति निर्देशक तत्व तो आयरलैंड से। ठीक है, अगला सवाल है, कोई व्यक्ति भारत के राष्ट्रपति के पद पर कितनी बार चुना जा सकता है? कोई व्यक्ति, हम लोगों ने ये बहुत बार पढ़ा है, समझा है कि हमारे संविधान में कोई ऐसा रूल नहीं है कि एक बार बन जाओ दोबारा नहीं बनोगे। अमेरिका में है दो बार से अधिक नहीं। भारत में कितनी बार बन जाओ कोई सीमा नहीं है। और राष्ट्रपति बनने के लिए अधिकतम आयु का भी प्रावधान नहीं है संविधान में। यह कह दिया गया मिनिमम आयु 35 वर्ष पूरी हो, अधिकतम आयु का कोई प्रावधान नहीं है। ठीक उसी तरीके से जैसे सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के लिए मिनिमम आयु का कोई प्रावधान नहीं, वहां सीधे लिखा हो पैंसठ वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक ऐसे ही राष्ट्रपति बनने के लिए अधिकतम आयु का कोई प्रावधान नहीं, न्यूनतम आयु 35 वर्ष। सरदार वल्लभ भाई पटेल किसके अग्रणी थे? भूदान आंदोलन आचार्य विनोबा भावे ने चलाया, तो इससे तो थे नहीं। नमक सत्याग्रह बिल्कुल नहीं, 12 मार्च 1930 ये दांडी मार्च होता है। बारदोली सत्याग्रह 1928 ये सरदार पटेल, और बारदोली की महिलाएं ही वल्लभ भाई पटेल को सरदार का टाइटल यानी कि सरदार की उपाधि देती है। स्वदेशी आंदोलन सुरेंद्र नाथ बनर्जी से रिलेटेड है। 7 अगस्त 1905 को यह शुरू किया गया था बंगाल विभाजन के विरोध में। ठीक है भाई शुभम बाबू, क्लियर है?
हाँ या ना, एक बार बता दोगे भाई? चलिए आगे बढ़ते हैं। हर्ष ने क्या उपाधि ग्रहण की? परम भागवत, परमादित्य, भक्त या सौगात या शिलादित्य। हर्ष की जब भी हम बात करते हैं तो हर्ष का टाइटल हो जाता है शिलादित्य। परम भागवत जो टाइटल है यह चंद्रगुप्त द्वितीय का हो जाता है। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य का टाइटल है परम भागवत, याद रखना है, ठीक है। हर्ष की जो रचनाएं हैं उनको याद रखना है। पीएनआर, प्रियदर्शिका, नागानंद, रत्नावली, ये भाई हर्ष की रचनाएं हैं, आप लोग बढ़िया से याद रखिएगा इसको, बेहतरीन सवाल आपका बन सकता है, ठीक है। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, इसकी स्थापना प्यारे विद्यार्थियों कब होती है? नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल की जो स्थापना है वो आपकी कब होती है? याद रखिएगा 15 मार्च 1950 को प्लानिंग कमीशन बनता है। और पंचवर्षीय योजनाओं में एनडीसी का बहुत बड़ा रोल रहता था। पंचवर्षीय योजनाओं को अंतिम रूप से अनुमोदित करने का काम एनडीसी करता था। 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन is the right answer, ये करेक्ट उत्तर होगा, ठीक है। विटामिन डी और ई के रासायनिक नाम क्या है? जब भी हम लोग कहते हैं तो भैया ऐसे याद कर लेना यार, कभी नहीं भूलोगे। रस रथ एक टॉफी, रेटिनॉल विटामिन ए रा से, था से थायमिन विटामिन बी, ए से एस्कॉर्बिक विटामिन सी, का से कैल्सिफेरॉल विटामिन डी, टा से टोकोफेरॉल विटामिन ई, पा से फिलोक्विनोन विटामिन के, याद रहेगा। क्लियर है? तो उत्तर निकल आया यार, क्या? कैल्सिफेरॉल एंड टोकोफेरॉल ये vitamin D and vitamin E के केमिकल नेम्स हैं, रासायनिक नाम हैं, याद हो जाना चाहिए। अगला सवाल है, monosaccharide is a type of, क्या है मोनोसैकेराइड? प्रोटीन है, फैट है, एनर्जी है, कार्बोहाइड्रेट है। याद रखिएगा इससे कोई लेना देना नहीं, प्रोटीन से कोई लेना देना नहीं, फैट नहीं है, अधिकतर लोग फैट लगाते हैं, नहीं होता है। कार्बोहाइड्रेट यानी कि monosaccharide is a type of carbohydrate. Clear हुआ भैया, हाँ या ना? एक बार बता दीजिएगा सारे लोग। आगे बढ़ते हैं। गिगेंटिज्म के लिए कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है? हम लोग एक ग्लैंड कहते हैं जिसको कहते हैं मास्टर ग्रंथि, और सबसे छोटी होती है पिट्यूटरी। उससे एक हार्मोन निकलता है जिसको हम लोग कहते हैं एसटीएस, सोमेटोट्रोपिक हार्मोन। और हार्मोन के बारे में कहा जाता है हार्मोन ना शरीर में अधिक होने चाहिए ना शरीर में बहुत कम। हार्मोन कभी भी स्टोर नहीं होते, ऐसा मत सोचना हमारे पास बहुत हार्मोन इकट्ठे हैं। हार्मोन की जब नीड होती है तो सीक्रेट होते हैं। कभी कभार हार्मोन डिसबैलेंस भी हो जाते हैं, देखते नहीं हो, किसी पुरुष की आवाज महिला की जैसी हो गई, किसी महिला की आवाज पुरुष की जैसी हो गई, चाल भी हार्मोन का ही इफेक्ट होता है, ठीक है ना। कुछ लोग बड़े वैसे चलते हैं महिलाओं की तरह, कुछ महिलाएं जो है एकदम पुरुष की तरह हेकड़ होती हैं, हेकड़ मतलब समझते हो ना, एकदम फॉरवर्ड जबरदस्त दबंग टाइप से, ठीक है ना। तो ये इसका कारण भी हार्मोन होता है। और ये एक ऐसा हार्मोन है जब अधिक सीक्रेट हो जाएगा कोई भी हार्मोन, तो ये चूंकि वृद्धि का हार्मोन है तो हड्डियां बहुत बढ़ जाती हैं और व्यक्ति खली बन जाएगा।
और एक बीमारी भी हो जाती है इसके अधिक प्रवाह से। खली को वो बीमारी है, उस खली की जो बीमारी है उसको बोलते हैं एक्रोमिगली, एक्रोमिगली बोलते हैं, ठीक है। जब एसटीएच हार्मोन आवश्यकता से अधिक मात्रा में सीक्रेट होगा तो भीमकायत्व हिंदी में बोलते हैं, अंग्रेजी में एक्रोमेगली भी बोलते हैं, गिगेंटिज्म भी बोल देते हैं, ठीक है। और जब हार्मोन ये लेस कम सीक्रेट होगा तो व्यक्ति क्या हो जाएगा, बौना, डॉर्फिज्म का शिकार हो जाएगा। इसीलिए हार्मोन शरीर में नियंत्रित अवस्था में बहने आवश्यक है, ठीक है। मानव कलाई में कितनी हड्डियां होती हैं? 10 to 16 24। Human wrist की जब भी बात करते हैं तो ह्यूमन रिस्ट में भाई हड्डियां कितनी होती हैं? 16। सार ये कहां स्थित है भैया? आंध्र प्रदेश, तिरुवनंतपुरम, बेंगलुरु या चेन्नई? सार का मतलब समझ गया ना, श्रीहरिकोटा, ये आपका कहां पर हो जाता है? आंध्र प्रदेश। पाजिट्रॉन की खोज किसने की? एडवर्ड जेनर ने चेचक का टीका खोजा यार। लुई पास्चर ने रेबीज का टीका खोजा। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन बनाया और एंडरसन ने भाई ये पाजिट्रॉन की खोज की, एंडरसन। सबको क्लियर हुआ भाई? क्लियर है? तो यहीं तक रखेंगे बच्चे हम लोग। रेगुलर तरीके से आप लोग जुड़ते रहिए मेरे साथ अनअकैडमी लर्नर ऐप पर भी। लर्नर ऐप पर आप लोग भाई मुझे फॉलो कीजिए और देखिए एक बड़ी बेहतरीन इंफॉर्मेशन है। आप लोग सबसे पहले तो मुझे टेलीग्राम पे जुड़ो, सभी लोग टेलीग्राम में जाकर के सर्च करोगे GS oblique GK by Alok sir और वहां पर जुड़ जाना। एक बड़ा जबरदस्त आपका टेस्ट हो रहा है जिसमें लैपटॉप भी जीत सकते हो आप, बहुत जबरदस्त है। दूसरा एक सैमसंग का बहुत शानदार जानदार मोबाइल फोन है और तीसरा ये आप लोग देख सकते हैं हेडफोन है बहुत शानदार वाला, ठीक है ना, बॉक्स वाला हेडफोन समझते हो ना, इसमें एकदम ब्लूटूथ हेडफोन कह सकते हैं। ये सारे प्राइज जीतोगे। आपका ssc बैंक railway एग्जाम का टेस्ट है, आप लोगों को इनरोलमेंट करना है, ठीक। ssc वाला ध्यान दोगे, दो बजे है भैया, ssc वाले विद्यार्थी हो, ssc वाला दो बजे है, कब? बीस फरवरी को। आप लोगों को करना क्या है, केवल इनरोलमेंट कर लो, फ्री में इनरोलमेंट होगा। ए बी सर टेन कोड लगा करके आप सभी लोग इसमें इनरोलमेंट कर लो, जितने लोग हैं सभी विद्यार्थी इसमें इनरोलमेंट कर लेंगे, जितने लोग भी हैं भैया, ठीक है। फटाफट इनरोलमेंट करके इसमें अपना स्थान सुनिश्चित कीजिए। और आप देख सकते हो पूल 25 लाख तक का है, ये सारे प्राइजेस जबरदस्त हैं। पहला रैंक वाला दो से छह रैंक मोबाइल, और देखिए ये तो बहुत आगे रैंक तक मिल रहा है, उसके अलावा भी आपको बहुत सारी चीजें मिल रही हैं।
सभी लोग इसमें एनरोलमेंट कर लेना, इसका लिंक मैं कमेंट सेक्शन में लगवा दूं, ठीक है भाई, याद रखिएगा। और इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक लगा हुआ भी है, वहां पर भी आप लोग क्लिक करके बस कोड लगाना नहीं भूलोगे, ये आपको फ्री में एनरोलमेंट कराए, ठीक है। ये रिपोर्ट एंड विन है। और भैया आप सभी लोग सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you.